गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स आज हम पढ़ने वाले हैं हिंदी व्याकरण। तो हिंदी व्याकरण में हमारा पहला टॉपिक है संज्ञा। लेकिन संज्ञा की परिभाषा समझने से पहले आप सभी बच्चे अपने पास में एक नोटबुक और पेन पेन रख लीजिएगा। और ये भी जो भी परिभाषा है, उसके उदाहरण है, ये आपको अपने नोटबुक में कॉपी कर लेना है। उसके बाद ये देखिए, ये नीचे कुछ वर्ड्स दिए गए, कुछ शब्द दिए गए हैं। तो इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा है, कौन सा विशेषण है, कौन सा सर्वनाम है, कौन सा क्रिया है तो ये आपको इस वीडियो में समझाया जाएगा, ठीक है? तो आइए चलिए अब देखते हैं संज्ञा की परिभाषा। किसी प्राणी, वस्तु, भाव, गुण एवं स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं, चाहे वो किसी भी प्राणी का नाम हो। उसे हम क्या कहेंगे? संज्ञा। किसी वस्तु के नाम को या फिर किसी भाव का नाम, किसी गुण का नाम, किसी स्थान का नाम, तो इन सभी नाम को हम क्या कहेंगे? संज्ञा कहेंगे। तो इसके हम उदाहरण देख लेते हैं, जैसे राम। राम देखिए किसी लड़के का नाम है तो ये भी संज्ञा कहलाएगा। राधा किसी लड़की का नाम है, ये भी संज्ञा कहलाएगा। भारत हमारे देश का नाम है, ये भी संज्ञा कहलाएगा। किताब भी एक नाम है और ताजमहल भी एक नाम है, ठीक है। चलो अब आइए देखते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्दों में से संज्ञा शब्द पर गोल लगाओ। तो सभी बच्चों को पहले क्या करना है, ये सारे वर्ड अपने नोटबुक में कॉपी कर लेना है, ठीक है। कॉपी करने के बाद आपको अपने नोटबुक पे ही इन्हें सर्कल करना है। चलिए करते हैं। राजू, देखिए राजू किसी लड़के का नाम है तो ये भी संज्ञा हो गया। हमें सिर्फ संज्ञा शब्द को गोल लगाना है, ठीक है। उसके बाद देखिए पीना, पीना क्या हो गया, क्रिया हो गई, तो इसे हम गोल नहीं लगाएंगे। उसके बाद देखिए चीन, चीन क्या हो गया, चीन भी एक नाम है, ठीक है, चीन भी एक देश का नाम है। देन बड़ा, बड़ा देखिए बड़ा एक विशेषण हो गया, ये नाम नहीं है, ओके सॉरी, इससे गोल नहीं करना है। उसके बाद देखिए इंडिया गेट, इंडिया गेट भी एक स्थान का नाम है, सॉरी मतलब एक, हाँ ये भी नाम में आएगा। देन देखिए बस, बस भी एक नाम है। देन नाचना तो क्रिया हो गया, सुंदर विशेषण हो गया, पीला भी विशेषण हो गया, मोहन हो गया एक नाम, चलना तो क्रिया हो गई। देन गंगा नदी भी हो गया एक नाम। उसके बाद देखिए हिमालय, मुंबई, ओके मुंबई भी आ जाएगा। अलमारी किसी वस्तु का नाम है। देन लिखना तो क्रिया हो गई। बगीचा ये भी एक नाम आएगा। देन शिकार करना एक क्रिया हो गई। देन पानी और देन आएगा फूल, ठीक है। तो ये थे संज्ञा जिन्हें हमने गोल किए हैं। तो ये ऐसे ही एग्जाम्पल आपको समझ के लिखना है कि कौन सी संज्ञा है और कौन सी संज्ञा नहीं है। Thank you.